Hello friends, welcome to this video class. Friends, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स, और ये वर्ड्स मैंने लिए हैं Word Power Made Easy इस बुक से मैंने लिए हैं। ये एक ऐसी बुक है, एक ऐसी स्टैंडर्ड बुक है जिसको सभी रैंकर्स, टॉपर्स, स्टूडेंट्स और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के जो aspirants हैं वो पढ़ते हैं। हाईली यूजफुल ये बुक्स बुक है। और इस बुक में जो एक्सप्लेनेशन दिया है वो इस तरीके से दिया है कि इन इन वर्ड्स को रिटेन करना काफ़ी आसान है और बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से इस बुक में एक्सप्लेन किए गए हैं ये वर्ड्स। तो यदि आपके पास ये बुक है तो वेल एंड गुड, यदि आपके पास ये बुक नहीं है तो इसको आप परचेज़ करें और इससे भी आप पढ़ सकते हैं। हालांकि मैं इस, इस इन इन क्लासेस में, इन पेड क्लासेस में आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से इन वर्ड्स को एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप इन वर्ड्स को रिटेन कर सकें एग्जामिनेशन हॉल में और आपको बोरिंग ना लगे। ये वर्ड्स ऐसे वर्ड्स हैं जो कि सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के कोर वर्ड्स हैं, हाईली यूजफुल ये वर्ड्स हैं, चाहे Banking हो, SSC हो या दूसरा कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो। तो यहाँ से इन वर्ड्स को पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर एक एक फ्रेज दिया गया है जिसमें बोला गया है डिस डिसेबल्ड अपीयरेंस। तो अपीयरेंस क्या है, इसमें नाउन है, ये ये जो वर्ड है अपीयरेंस ये नाउन है और ये एडजेक्टिव है। तो यहाँ पर एक फ्रेज के फॉर्म में वर्ड्स को दिया गया है। इससे क्या होगा, इससे देखिए जब ये वर्ड आपसे आरसी में पूछा जाएगा, क्लोज टेस्ट में पूछा जाएगा, स्पॉटिंग एरर में पूछा जाएगा, तो इसका मीनिंग आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। ये एक इंटरेस्टिंग तरीका है और इफेक्टिव तरीका है वर्ड्स को समझने का। इससे आप कॉन्टेक्स्ट को समझ सकते हैं, ठीक है। डिसेबल्ड अपीयरेंस, अपीयरेंस का मतलब है एक व्यक्ति बाहर से कैसा लग रहा है, उसके बाल कैसे हैं, उस, उसने कपड़े कैसे पहने हुए हैं, उसका गेटअप कैसा है, उसको हम बोलते हैं अपीयरेंस। तो डिसेबल्ड अपीयरेंस का मतलब है अनटाइडी, गंदा, ठीक है, उसके बाल बिखरे हुए हैं, उसके शूज़ गंदे हो रहे हैं, उसके कपड़े गंदे हो रहे हैं, ऑर्डरली वो नहीं है, तो उसको हम बोलेंगे डिसेबल्ड अपीयरेंस। तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा, इसका जो इक्विवेलेंट वर्ड होगा वो होगा अनटाइडी। टाइडी का मतलब होता है साफ सुथरा या साफ सुथरा या ऑर्डर में, ठीक है। तो अनटाइडी यहाँ पर इस वर्ड का आपका आंसर होगा। ये वर्ड्स भी मैं बता देता हूँ आपको। फियर्स का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा फियर्स, जैसे वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, खतरनाक या खौफनाक, ठीक है। फुलिश मतलब मूर्ख, पिक्यूलियर मतलब होता है स्ट्रेंज, अजीब, अनहैप्पी मतलब नाखुश। तो इस तरीके से इस बुक में दिया गया है काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से, और ये तरीका काफ़ी इफेक्टिव है। देखिए अब दूसरा वर्ड देखते हैं बैफलिंग। बैफलिंग का मतलब होता है जो चीज़ आपको परेशान करे, जो चीज़ आपको कंफ्यूज कर दे, जो चीज़ आपको पजल कर दे। कोई भी कोई भी पहेली है, कोई भी सवाल है जो कॉम्प्लिकेटेड है, आप उसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, आप कंफ्यूज हो रहे हैं, वो होता है बैफलिंग। बैफलिंग सिचुएशन भी आप बोल सकते हैं। बैफलिंग प्रॉब्लम, प्रॉब्लम यहाँ पर नाउन है, बैफलिंग यहाँ पर एडजेक्टिव है, ठीक है। और I was baffled, baffled मतलब यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसमें पैसिव वॉइस में भी यूज कर सकते हैं, यानी इसकी जो वर्ब फॉर्म होगी वो होगी बैफल, ठीक है। तो बैफलिंग, बैफलिंग का क्या मतलब होगा, बैफलिंग का मतलब होगा पजलिंग।
बैफलिंग का मतलब होगा पजलिंग। काफ़ी अच्छा ये वर्ड है, इंपॉर्टेंट वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड हम देखते हैं लिनियंट पेरेंट। माता पिता कैसे हैं? लिनियंट है। लिनियंट है मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं है, ठीक है। तो नॉट स्ट्रिक्ट, जो सीवियर नहीं है, स्ट्रिक्ट नहीं है और अपने अपने जो रूल्स रेगुलेशन है वो इम्पोज नहीं करते अपने बच्चों के ऊपर, तो उसको हम बोलते हैं लिनियंट। लिनियंट एडजेक्टिव है, लिनियंसी नाउन फॉर्म होगा इसका, पेरेंट यहाँ पे नाउन है और ये एडजेक्टिव है, ठीक है। तो नॉन स्ट्रिक्ट या नॉट स्ट्रिक्ट इसका, इसका यहाँ पर आंसर होगा। और सीवियर का मतलब होता है बहुत ज़्यादा इंटेंस या बहुत ज़्यादा कड़ा या कठोर, जैसे सीवियर कोल्ड बोल सकते हैं, सीवियर पनिशमेंट बोल सकते हैं, ठीक है, सीवियर स्कोल्डिंग बोल सकते हैं, डांटना, उस सेंस में ये यूज होता है सीवियर वर्ड। सीवियरिटी, सीवियरिटी इसका, इसका नाउन फॉर्म होगा। अब देखिए रिपल्सिव पर्सनैलिटी, रिपल्सिव मतलब जो आपको अट्रैक्ट नहीं करती, जिससे लोग दूर भागते हैं, उसको हम बोलते हैं पर्सनैलिटी रिपल्सिव या repulsive personality, personality that is repulsive. तो रिपल्सिव यहाँ पर एडजेक्टिव हुआ, ठीक है। और रिपल्सिव के लिए यहाँ पर जो इक्विवेलेंट वर्ड है वो है डिस्गस्टिंग। हालांकि डिस्गस्टिंग वर्ड थोड़ा सा और ज़्यादा इंटेंस है, ठीक है। डिस्गस्टिंग का मतलब होता है घिनौना या जिससे आपको नफरत हो, लेकिन रिपल्सिव का मीनिंग अलग है। रिपल्सिव मतलब जो आपको अट्रैक्ट नहीं करता वो होगा रिपल्सिव। तो डिस्गस्टिंग यहाँ पर इसका सिनोनिम होगा और अट्रैक्टिव एंटोनिम होगा यहाँ पर एक्चुअली इसका। अब इसमें एक वर्ड मैं आपको और बता रहा हूँ, कंसीटेड। इसका मतलब होता है घमंडी, इसको घमंड है, ठीक है। और इसके लिए एक इक्विवेलेंट वर्ड है एरोगेंस। एरोगेंस का मतलब होता है घमंड, एरोगेंट का मतलब होता है घमंडी, एरोगेंट, ठीक है। तो इन वीडियो क्लासेस को आप जरूर देखिए और कई कई बार यदि इन वीडियो क्लासेस को देखते हैं आप तो ये सारे वर्ड्स आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएंगे। ऑडेसियस, ऑडेसियस मतलब बोल्ड, इसको हम चीकी भी बोलते हैं, चीकी, चीकी शॉट। जैसे यदि आप क्रिकेट कमेंट्री देखते हैं तो वहाँ पर ये वर्ड यूज होता है चीकी। ऑडेसियस का मतलब बोल्ड होता है, ऑडेसिटी, ऑडेसियस एक्चुअली एडजेक्टिव है, ठीक है। अटेम्प्ट क्या है, नाउन है, ऑडेसियस एडजेक्टिव है, ऑडेसिटी इसका नाउन फॉर्म होगा। तो यहाँ पर बोल्ड इसका सिनोनिम आपका होगा। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं पेरी अ ब्लो। ब्लो मतलब कोई भी अटैक, कोई भी अटैक या आक्रमण कोई व्यक्ति करता है किसी के ऊपर, उसको हम बोलते हैं ब्लो, झटका लगना। और parry a blow, a blow क्या है, नाउन है, नाउन को पेरी अ ब्लो मतलब ब्लो को पेरी करना, ब्लो से बचना, अपने आप को बचाना, काउंटर मूव के द्वारा। एक व्यक्ति, एक व्यक्ति जैसे आप पे अटैक कर रहा है तो आप एक तरफ हो गए या इस तरफ हो गए या नीचे झुक गए, तो उसके, उसका जो अटैक है, उसका जो, उसका जो वॉर, वॉर है, उससे आप उससे आप बच गए, अपने आप को स्केप आपने कर लिया, तो उसको हम बोलते हैं पेरी। इसको हम वॉर्ड ऑफ बोल सकते हैं, फेंड ऑफ भी बोलते हैं इसको हम, फेंड ऑफ, और इसको हम स्टेब ऑफ भी बोलते हैं। तो ये तीन मैंने फ्रेजल वर्ब भी यहाँ पर आपको बताए, ठीक है, वॉर्ड ऑफ, फेंड ऑफ और स्टेब ऑफ, अपने आप को बचाना किसी अटैक से, पेरी अ ब्लो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए प्रीवेलेंट डिजीज, ऐसी डिजीज जो प्रीवेलेंट है। प्रीवेलेंट मतलब जो सब जगह फैली हुई है, जो वाइड स्प्रेड है, जो ओमनी प्रेजेंट है। तो वाइड स्प्रेड यहाँ पर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। ओमनी प्रेजेंट भी हम इसको बोल सकते हैं, रैम्पेंट भी बोल सकते हैं, रैम्पेंट भी एक अच्छा वर्ड है। और प्रीवेलेंट एडजेक्टिव है, प्रीवेलेंस, प्रीवेलेंस नाउन फॉर्म होगा इसका, ठीक है। तो इस तरीके से जब आप वर्ड्स को याद करें तो उनमें इंटरेस्ट लें। वर्ड्स को याद करना कोई बोरिंग नहीं है। उसका नाउन फॉर्म देखें, उसका एडजेक्टिव फॉर्म देखें, उसका पार्ट ऑफ स्पीच देखें, कैसे ये यूज हो सकता है, उसके कॉन्टेक्स्ट को समझें। ये सारी चीज़ें रीडिंग से आती हैं। इसलिए, इसलिए सारे लोग ये बोलते हैं, सारे फैकल्टी मेंबर्स ये बोलते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए, इंग्लिश सेक्शन में अच्छा स्कोर करने के लिए रीडिंग बहुत ज़रूरी है। ओमिनस रिपोर्ट, रिपोर्ट में कुछ ऐसा लिखा है जिससे, जिससे ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ शुभ नहीं है, ऑस्पिशियस नहीं है, या इससे कुछ अच्छा नहीं होगा, इससे किसी, किसी अपशकुन, अपशकुन का एहसास हो रहा है, ठीक है। तो ओमिनस मतलब अपशकुन, मतलब जो चीज़ सही नहीं है, ऑस्पिशियस नहीं है, इनऑस्पिशियस है। तो थ्रेटनिंग, थ्रेटनिंग का मतलब होता है जिससे, जिससे खतरा आपको लगता है, ऐसी कोई भी ऐसी चीज़ जो आपकी ज़िंदगी में एक निगेटिव इम्पैक्ट लेके आएगी, उससे, उसको हम बोलते हैं थ्रेटनिंग। वैसे थ्रेटन का मतलब धमकी देना भी होता है, थ्रेटन, ठीक है। तो थ्रेटनिंग यहाँ पर इसका ओमिनस का सही इसमें सिनोनिम होगा, ओमिनस। ओमिनस रिपोर्ट मतलब उसमें कुछ निगेटिव लिखा हुआ है, कुछ गलत लिखा हुआ है, जिससे लगता है कि आगे जाके जैसे कोई बीमारी है तो उससे, उससे ये बड़ी बीमारी बन जाएगी और इस तरह से लिखा हुआ है, तो वो होता है ओमिनस, ठीक है। अब देखिए इनक्रेडिबल स्टोरी, स्टोरी तो है लेकिन वो कैसी है, इनक्रेडिबल स्टोरी नाउन है, ये है एडजेक्टिव। क्रेडिबल जिस पर आप विश्वास कर सकते हैं, इनक्रेडिबल जिस पर आप विश्वास नहीं कर सकते, लेकिन ये पॉजिटिव वर्ड है, मतलब कोई भी चीज़ इतनी अच्छी कि उस पर आप विश्वास नहीं कर पा रहे, उसको हम बोलते हैं इनक्रेडिबल, ठीक है। क्रेडिबल जिस पर आप विश्वास कर सकते हैं, क्रेडिबल, क्रेडिबल सोर्स, जैसे मुझे ये चीज़ क्रेडिबल सोर्स से पता पड़ा है, उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, उसकी मार्केट में क्रेडिबिलिटी नहीं है, मतलब उस पर कोई ट्रस्ट नहीं करता है। तो क्रेडिबिलिटी का मतलब होता है विश्वास करना, इनक्रेडिबल मतलब इतना अच्छा, कोई भी चीज़ इतनी अच्छी कि उस पर आप विश्वास नहीं कर सकते, तो अनबिलीवेबल यहाँ पर इसका सही सिनोनिम होगा, ठीक है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कौन होता है? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों का डॉक्टर होता है।
स्किन का डॉक्टर डर्मेटोलॉजिस्ट होता है, हार्ट का कार्डियोलॉजिस्ट होता है, ठीक है। कैंसर कार्सिनोजेनिक, कोई भी बीमारी कैंसर अगर है, मतलब कैंसर से रिलेटेड कोई भी चीज़ है तो उसको हम बोलते हैं कार्सिनोजेनिक, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं, will supersede the old law. यहां पर एक्चुअली कोई सब्जेक्ट है, यहां पर कोई सब्जेक्ट है, मतलब ये जो लॉ है new law will supersede the old law. क्या मतलब हुआ? नया लॉ पुराने लॉ को सुपरसीड कर देगा, मतलब उसको रिप्लेस कर देगा, उसकी जगह ले लेगा। तो इसमें सुपरसीड में सी ई डी ई एक स्पेलिंग भी होती है, तो वो भी वो भी सही है और ये भी सही है, दोनों ये वो स्पेलिंग वेरिएंट्स होते हैं अलग अलग। सी डी भी चलता है और ये भी आपका चलता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Take the place of something, किसी व्यक्ति या वस्तु को रिप्लेस कर देना, उसको हम बोलते हैं सुपरसीड, किसी व्यक्ति या वस्तु को रिप्लेस कर देना, ठीक है। यहां पर देखिए एनोनिमस डोनर, डोनर मतलब दान देने वाला कोई व्यक्ति, तो डोनर तो है लेकिन वो कैसा है? एनोनिमस है, यानी उसका नाम, उसकी पहचान किसी को नहीं पता, एनोनिमस है वो। तो यहां पर यहां पर आपका आंसर होगा one whose name is not known, one whose name is not known, मतलब नाम भी उसका नहीं पता और चूंकि उसका नाम नहीं पता इसलिए उसकी पहचान भी नहीं पता, उसको हम बोलते हैं एनोनिमस। एनोनिमस डोनर हो सकता है, एनोनिमस ऑथर हो सकता है, राइटर हो सकता है। तो इसके लिए हम एनोनिमस वर्ड को यूज करते हैं। परफॉर्म्ड एन एटॉप्सी, एटॉप्सी होता है जैसे जब कोई व्यक्ति डेथ हो जाती है किसी व्यक्ति की, उसका उसका पोस्टमार्टम किया जाता है तो उसमें से एक टिश्यू निकालते हैं और उसको एग्जामिन करते हैं कि इसका रीज़न क्या था इसकी डेथ का। कॉप्स हम बोलते हैं डेड बॉडी को, ठीक है। तो डेथ के कॉज को जानना पोस्टमार्टम के थ्रू, उसको हम बोलते हैं एटॉप्सी। एटॉप्सी उसको हम बोलते हैं। काफ़ी अच्छा ये वर्ड है। अब देखिए ये ये वर्ड काफ़ी इंपॉर्टेंट है सभी एग्जाम्स के लिए। इनडिफेटिगेबल, इन डी इंडिफेटिगेबल, फैटीग हम बोलते हैं थकान को, फैटिगेबल मतलब जो थक सकता है, इंडिफेटिगेबल जो थक नहीं सकता, ठीक है, यानी टायरलेस, जो थक नहीं सकता, टायरलेस, टायर मतलब होता है थकना, तो इंडिफेटिगेबल का सही आंसर होगा tireless. A confirmed atheist, theist हम बोलते हैं आस्तिक व्यक्ति को, थीस्ट, थीज्म, थीज्म का मतलब होता है भगवान के बारे में कोई भी कोई भी फिलॉसफी होती है उसको हम बोलते हैं थीज्म। थीस्ट होता है आस्तिक, थीस्ट, लेकिन इसमें ए लगा हुआ है तो ये नेगेटिव वर्ड हो गया। एथीस्ट होता है नास्तिक, नास्तिक यानी जो भगवान में विश्वास नहीं करता, डिसबिलीवर इन गॉड, तो बी इसका सही आंसर आपका होगा। तो इस तरीके से मैंने ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स लिए हैं, मुझे ये वर्ड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट लगे इसलिए मैंने इनको एक्सप्लेन किया है, और मैं कोशिश करूंगा कि इस इस बुक में से ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स मैं ले सकूं और अपनी पेड क्लासेस में अपने स्टूडेंट्स को दूं।
काफ़ी यूजफुल ये वर्ड्स हैं और सभी सेक्शंस में आपको ये देखने को मिलेंगे। वर्बल एबिलिटी सेक्शन के जितने भी वीडियो क्लासेस हैं इनको आप बार बार देखिए, इनको जब आप रिपीट करके देखेंगे तो ये सारे वर्ड्स आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएंगे और इंग्लिश सेक्शन में इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो इस सेशन में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.